Vibhag D. निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। पहला प्रश्न है, एक यादृच्छिक चल x का संभावना वितरण निम्नानुसार है। पी एक्स यानी पी ऑफ एक्स बराबर यहाँ पर के एक्स माइनस एक जब है तब x की कीमत दो और तीन लेनी है। के एक्स बराबर चार लेना है। के छः माइनस एक्स हो तब x बराबर पाँच लेना है। तो के अचलांक का मूल्य ज्ञात कीजिए तथा x यह युग्म मूल्य धारण करे तो उस घटना की संभावना का मान ज्ञात कीजिए। तो क्वेश्चन नंबर हम एक सॉल्व कर रहे हैं। यहाँ पर यहाँ पर हमको दिया है पी एक्स बराबर क्या क्या दिया है, तो यहाँ पर हम लोग ज्ञात करेंगे। यहाँ दिया है के एक्स माइनस एक, तब हमको x बराबर जो है दो तीन लेना है। जब के दिया गया हो तब हमको यहाँ पर x बराबर चार लेना है, और जब के एक्स पी एक्स बराबर दिया हो छः माइनस एक्स तब x की कीमत हमको क्या लेनी है, x बराबर पाँच लेनी है। तो हम यहाँ पर देखते हैं यहाँ पर कैसे कर सकते हैं। तो यहाँ पी एक्स बराबर सूत्र लिया है पहले ये वाला के एक्स माइनस एक, ओके। उसके बाद हमको क्या करना है, पी ये दो कीमत लेनी है, पी दो बराबर के की जगह पर के और एक्स की जगह पर दो माइनस एक बराबर कितना आता है, के का के, दो में से एक गया तो एक बचता है, और एक का गुणा कैसे करते हैं तो के आता है। पी अब हमको कितना लेना है, एक्स की जगह पर तीन लेना है, तो यहाँ पर इस सूत्र में रखेंगे के एक्स की जगह पर तीन माइनस एक, यहाँ के तीन में से एक घटाएंगे तो दो बचता है, दो का गुणा कैसे करते हैं तो दो के आता है। उसके बाद हम लोग यहाँ पर पी एक्स बराबर सूत्र हमारे पास क्या है, के है, ये हमारा दूसरा सूत्र है P X P of X बराबर के। अब x की जगह पर हम कितना लेंगे, यहाँ पर x बराबर चार दिया है, पी ऑफ चार बराबर तो k की जगह पर k ही आता है, क्योंकि यहाँ x है ही नहीं, x की जगह पर हम लोग कुछ लिख सकते हैं, कितना लिख सकते हैं चार, पर x है ही नहीं यहाँ पर, तो इसलिए p चार बराबर k आता है। अब हमारे पास तीसरा सूत्र है p ऑफ एक्स बराबर लिखा है k छः माइनस एक्स, ओके। अब यहाँ पर हम लोग p कितना कीमत लेंगे, x की जगह पर पाँच लेते हैं, कितना लेते हैं, पाँच लेते हैं, तो कितना आएगा, k की जगह पर k और छः की जगह पर छः और x की जगह पर पाँच बराबर k कितना बचता है एक, तो यहाँ पर कीमत आती है k एकन के, ओके। अब यहाँ पर लिखते हैं x का संभावना संभावना वितरण वितरण कितना हो सकता है? तो यहाँ पर x यानी x, यहाँ पर p ऑफ़ x लेना है। ओके, अब यहाँ पर लेते हैं दो थी कीमत, तब हमारे पास कितना आया है, k आया था, बरोबर। दो लिया तब k आया था, और जब हमने तीन ली तो हमारे पास कितना आया, दो के आया है। और जब चार लिया तब हमारे पास के आया है, जब हमने पाँच लिया तब हमारे पास के आया है। यहाँ पर देखेंगे दो लिया तब के आया है, और तीन लिया तो दो के, चार लिया है तो के, और पाँच लिया है तो के आया है। ओके, तो यहाँ पर ध्यान रखना है असतत आवृत्ति वितरण में संभावना संभावना का योग एक होता है। कितना होता है? एक। इसलिए यहाँ पर के अचलांक अचलांक का मूल्य हमको ज्ञात करना है यहाँ पर। तो आपको पता ही है कि सिग्मा पी ऑफ एक्स बराबर एक होता है, इसलिए हम लोग यहाँ पर लिखेंगे सिग्मा पी ऑफ एक्स बराबर P two plus P three plus P four plus P five, बराबर। इसकी कीमत कितनी होती है? एक। इसकी कीमत आई है यहाँ पर के, इसकी कीमत प्लस टू के, इसकी कीमत प्लस के और इसकी कीमत के आती है। इन सबको जोड़ते हैं, दो और एक तीन, चार पाँच, पाँच के आता है, इसलिए एक बट्टे में पाँच बराबर के, बराबर। तो के बराबर कितना आता है? एक बट्टे पाँच आता है। के बराबर कितना आया? एक बट्टे पाँच। आगे देखते हैं हम यहाँ पर चल एक्स यह युग्म मतलब युग्म मूल्य यानी सम संख्याएं, सम संख्याएं की उतनी दो चार छः आठ वगैरह वगैरह हो, धारण करे उस घटना घटना की संभावना संभावना ज्ञात करना है।
मतलब हमको क्या ज्ञात करना है, P two plus P four, क्योंकि हमको पी सिक्स नहीं है, पी एट नहीं है, पी टू और पी फोर है। कैसे है तो हम यहाँ से पता लगाते हैं। देखो टू थ्री फोर फाइव है, तो टू और फाइव यानी कि जो सम संख्या है टू और फाइव उसके ही मूल्य लेते हैं, बरोबर। यहाँ पर कितना दिया है के प्लस यहाँ पर के बराबर के और के दो के होता है, दो की जगह पर दो और के बराबर हमारा दो बट्टे पाँच, एक बट्टे पाँच आया था, यहाँ दो इधर एक बट्टे पाँच, ओके, दो एकन दो बट्टे में पाँच हमारा आंसर आता है। आप इस तरह के वीडियो देखना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगी, भाग एक और भाग दो के अलग-अलग चैप्टरों की प्लेलिस्ट की लिंक मिल जाएगी, वहाँ से आप देख सकते हो। चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, क्योंकि हम इस प्रकार के वीडियो आपको लिए लेके आते रहेंगे, और वीडियो को लाइक भी कर देना। क्वेश्चन नंबर दो है, एक यादृच्छिक चल एक्स का संभावना वितरण निम्नानुसार है। पी एक्स बराबर सी एक्स की घात दो प्लस एक्स, एक्स बराबर माइनस दो एक दो, तो सी के मूल्य का परिगणन करके सिद्ध कीजिए। पी टू बराबर थ्री पी ऑफ माइनस दो है। तो दूसरे क्वेश्चन का सॉल्यूशन कर रहे हैं हम यहाँ पर। पी एक्स बराबर दिया है सी एक्स की दो घात प्लस एक्स, और एक्स बराबर हमारे पास दिया है माइनस दो एक और दो दिया है। ओके, अब हमको यहाँ पर p माइनस दो, सी की जगह पर c और x की जगह पर हमको क्या लिखना है, दो लेना है, माइनस दो की दो घात प्लस माइनस दो। ओके, अब हमारे पास इसका मूल्य कितना आता है, c की जगह पर c माइनस दो का वर्ग चार और प्लस माइनस माइनस दो बराबर c, और यहाँ पर आता है दो, दो का गुणा c से करते हैं तो दो सी इसका आंसर आता है। अब हमको कितना लेना है, पी वन लेना है, बराबर पी वन बराबर सी की जगह पर सी और एक्स की जगह पर एक और प्लस एक्स की जगह पर वापस से एक लेना है। ओके, सी की जगह पर सी और एक का वर्ग एक और यहाँ पर भी एक, तो यहाँ सी एक और एक दो होता है, दो का गुणा सी से करते हैं तो दो सी आता है। अब हम लोग पी टू लेते हैं, सूत्र वही है हमारे पास सी बरोबर, क्या सूत्र है, सी और एक्स की जगह पर हमको आ, दो की दो घात और फिर एक्स है फिर से दो लिख देते हैं। सी लिखते हैं यहाँ पर दो का वर्ग चार होता है प्लस दो, अब यहाँ पर सी चार और दो छः होता है तो यहाँ पर छः सी इसका आंसर आ जाता है। ओके, अब हम लोग यहाँ के लिखते हैं एक्स का संभावना वितरण, संभावना वितरण।
तो यहाँ पर x x पी एक्स लिखते हैं, ओके। यहाँ माइनस दो, दो सी, एक, दो सी, दो और यहाँ पर छः सी इसका आंसर आया है। यहाँ पर से हमने लिया है, दो लिया तो दो सी, एक लिया है तो दो सी, दो लिया हो तो छः सी इसका आंसर आता है। उसके बाद हम लोग को पता है यहाँ पर कि असतत असतत आवृत्ति वितरण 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 में संभावना का योग, संभावना का योग एक होता है। कितना होता है? एक होता है। इसलिए सिग्मा पी ऑफ एक्स बराबर एक, बरोबर। यहाँ एक लिखते हैं, इनकी कीमत लिखते हैं, दो सी आया था यहाँ पर, यहाँ भी दो सी आया है और यहाँ पर छः सी आया है। यहाँ एक लिखते हैं, जोड़ देते हैं तो दस सी आ जाता है, दो दो चार और छः दस। अब यहाँ पर एक और ये यहाँ पर बट्टे में आ जाता है, दस बट्टे में आ गया तो सी, यानी कि सी बराबर हमारे पास एक बट्टे दस कीमत आई है। ओके, अब हमने यहाँ पर कर लिया है। अब हम यहाँ पर देखते हैं, इधर ही सॉल्यूशन कर लेते हैं यहाँ पर। तो हमारे पास क्या आता है, सिद्ध कीजिए, सिद्ध कीजिए कि पी दो बराबर तीन पी माइनस दो। अब यहाँ पर ध्यान रखना है, पी टू पी बराबर कितना आया था, छः आया था, ओके, बराबर तीन और पी माइनस दो बराबर दो आया है, दो सी, इस तरह से छः सी बराबर दो तिया छः सी आ जाता है। मतलब एल एच एस बराबर आर एच एस, यानी लेफ्ट हैंड साइड की कीमत और राइट हैंड साइड की कीमत दोनों बराबर हैं। इस प्रकार, इस प्रकार यह सिद्ध किया है। ओके, क्वेश्चन नंबर तीन, एक यादृच्छिक चल एक्स का वितरण पी ऑफ एक्स बराबर के पाँच पी एक्स, एक्स बराबर जीरो एक दो तीन चार पाँच है, तो अचलांक के की गणना करके वितरण का माध्य ज्ञात कीजिए।
आगे देखते हैं।
तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर हमारा तीन है। हमको दिया क्या है, पी ऑफ एक्स बराबर के दिया है, गुणा करके ऐसा लिखा है पाँच पी एक्स, और एक्स बराबर हमको लेना है जीरो, एक, दो, तीन, चार और पाँच लेना है। अब यहाँ पर लिखते हैं पी ऑफ जीरो यानी कि के की जगह पे के, पाँच की जगह पर पाँच और पी की जगह पर पी, और यहाँ पर जीरो एक्स की जगह पर जीरो लेते हैं। तो यहाँ पर के आता है और इसका मूल्य आएगा एक, तो यहाँ पर कितना आया है, के आया है। अब हम लोग लेते हैं पी एक, के की जगह पर के, पाँच, पाँच की जगह पर पाँच और पी जीरो, अब एक्स की जगह पर एक, तो के की कीमत के पाँच पी वन की कीमत आती है पाँच। ओके, अब यहाँ पर कितना लिखेंगे, यहाँ पर तो <clears throat> पाँच के आ जाता है। उसके बाद पी दो लेते हैं तो पाँच, वो के की जगह पर के और पाँच की जगह पर पाँच और यहाँ पर आ जाता है दो। ओके, अब के की जगह पर पी के आता है और इसकी कीमत आती है बीस आ जाती है। कितनी आती है, बीस। बीस का गुणा कैसे करते हैं तो बीस के। पी तीन लेते हैं तो यहाँ पर के की जगह पर के, पाँच की जगह पर पाँच और यहाँ एक्स था, यहाँ पर दो की जगह पर तीन आ जाता है। के की जगह पर के, इसकी कीमत आती है कितनी आती है, तो इसकी कीमत साठ आती है। पी पाँच पी थ्री की कीमत साठ आती है और यहाँ पर साठ लिखा है, साठ का गुणा कैसे करते हैं तो साठ के आता है। ओके, ऐसे ही पी चार लेते हैं तो के की जगह पर के, पाँच की जगह पर पाँच और इसकी जगह पर चार। के की कीमत के और पाँच पी चार की कीमत कितनी आती है, एक सौ बीस आती है और यहाँ लिखते हैं एक सौ बीस के। ओके, अब यहाँ पर ध्यान रखना है, अगर आपने ये सीखा नहीं है, ये पी जीरो पाँच पी जीरो पाँच पी एक पाँच पी दो नहीं सीखा है तो हम मैं सिखाता हूँ आपको, क्योंकि ग्यारहवीं में ये बहुत ज़रूरी था, आपने सीखा नहीं हो तो। यहाँ पर चलो इसकी कीमत देखते हैं। तो यहाँ लिखा है पी पाँच पी फोर, पाँच पी फोर लिखा हुआ, इसका मतलब होता है पाँच गुणा चार गुणा तीन गुणा दो गुणा एक। कितना बार लिखना है, जितनी बार लिखा उतना उतरते क्रम में लिखना है चार तक। ओके, तो पाँच चौक बीस, बीस दिया साठ, साठ दूनी एक सौ बीस। अगर यहाँ तीन लिखा होता यानी कि पाँच पी थ्री लिखा होता तो हम तीन तक उतरते क्रम में लिखेंगे, तीन संख्या पाँच चार और तीन, तो पाँच चौक बीस, बीस दिया साठ।
समझ में आया होगा। दो बार दिया हो तो पाँच गुणा चार, एक बार दिया हो तो पाँच का पाँच। ओके, तो पाँच सौ बीस, फिर दूसरी में आया साठ, फिर इसमें आया एक सौ बीस, इस तरह से आया है। अब हम लोग लिखेंगे यहाँ पर पी पाँच बराबर, ओके, अब यहाँ पर के की जगह पर के और यहाँ पर पाँच और यहाँ पी पाँच बराबर के, ये आता है एक सौ बीस, ओके, बराबर एक सौ बीस के। अगर पाँच होता है तो पाँच बार उतरते क्रम में लिख देना, पाँच गुणा चार गुणा तीन गुणा दो गुणा एक, पाँच हो गई एक दो तीन चार पाँच, बराबर। तो पाँच चौक बीस, पाँच चौक बीस, बीस तीन साठ, साठ दूनी एक सौ बीस, एक सौ बीस एकन एक सौ बीस, यानी एक सौ बीस ही इसका आंसर आता है। आगे हम यहाँ पर लिखते हैं एक्स का संभावना, संभावना वितरण, एक्स का संभावना वितरण लिखते हैं। यहाँ लिखते हैं एक्स यानी एक्स या पी ऑफ एक्स, यहाँ पर हमको कीमत लिखनी है। ओके, क्या लिखनी है, कीमत लिखनी है। अब यहाँ पर देखो जीरो लिया हो तब हमारे पास कितना आया था के, और हमने एक लिया तब हमारे पास पाँच के आया था, जब हमने दो लिया तो हमारे पास बीस के आया था, यानी एक्स बराबर हमने जो लिया था ना, ये यहाँ से ही आप देख रहे होंगे। और यहाँ पर अगर हमने तीन लिया है तो तीन लिया है तो साठ के आया है, और चार लिया है तो हमारे पास एक सौ बीस के आया है, और पाँच लिया है तो हमारे पास कितना आया है, एक सौ बीस के आया है। अब यहाँ पर लिखते हैं असतत आवृत्ति वितरण में संभावना, संभावना का योग एक होता है। कितना होता है, एक होता है, इसलिए सिग्मा पी ऑफ एक्स बराबर एक लिखते हैं। यहाँ पर सिग्मा पी ऑफ एक्स बराबर P of zero plus P of एक plus P of two plus P of three plus P of four plus P of five. Okay, इनकी कीमत यहाँ एक लिख देते हैं, यहाँ के प्लस आया था पाँच के, यहाँ से लिख देना है, और फिर प्लस बीस के प्लस साठ के प्लस एक सौ बीस के प्लस एक सौ बीस के। ओके, तो यहाँ पर हम लोग एक लिखते हैं, इन सब का मैं टोटल कर लेता हूँ कैलकुलेटर पे, फिर बताता हूँ। तो हमने इसका कैलकुलेटर पे कर लिया है, कितना आया है, तो इसका टोटल आया है 326 के। ओके, तो एक का एक ये इसके बट्टे में आ जाता है बराबर के, और के बराबर हमारे पास आता है वन एक बट्टे दो सौ छब्बीस। ओके, ये इसकी कीमत आई है। अब हम माध्य निकालते हैं। तो माध्य हमको निकालना है, माध्य यानी कि सिग्मा एक्स निकालना है। सिग्मा एक्स मतलब sigma x P of x. तो सिग्मा ये हमको ज्ञात करना है, बराबर सिग्मा एक्स बराबर यहाँ पर कैसे ज्ञात करें, जीरो गुणा के प्लस एक गुणा पाँच के, कैसे आया है तो अभी मैं बताऊंगा। दो गुणा बीस के प्लस तीन गुणा साठ के प्लस चार गुणा एक सौ बीस के प्लस पाँच गुणा एक सौ बीस के। कैसे आया है तो देखो यहाँ पर ऐसे किया है, जीरो गुणा के, ओके जी, एक प्लस एक गुणा पाँच के प्लस दो गुणा बीस के प्लस तीन गुणा साठ के प्लस चार गुणा एक सौ बीस के प्लस पाँच गुणा एक सौ बीस के, इस तरह से हमने इसको किया हुआ है बराबर। अब यहाँ पर लिखते हैं तो गुणा कर लेते हैं, तो इसका गुणा इससे करेंगे तो जीरो आता है, पाँच एकन पाँच आता है और बीस दूनी चालीस के आता है और तीन छिंग अठारह यानी एक सौ अस्सी के आता है और बारह बारह चौक अड़तालीस, तो इसलिए चार सौ अस्सी के आया है। और इसका गुणा करते हैं बारह पंजे साठ तो छः सौ के आता है। ओके, अब हम लोग इन सबको जोड़ लेता हूँ कैलकुलेटर पर, फिर बताता हूँ। तो इस तरह से हमने इसका टोटल कर लिया है। कितना आया है, तेरह सौ पाँच के आया है बराबर। ओके, तो तेरह सौ पाँच के का मूल्य रखते हैं तो के का मूल्य आया था एक बट्टे तीन सौ छब्बीस। अब हम लोग इसको ते इसका इससे गुणा करते हैं तो इतना आता है, बट्टे में तीन सौ छब्बीस आ जाता है। अब क्वेश्चन नंबर छः देखते हैं। निशाना लगाने के एक खेत में रमेश निशाना लगाने में निष्फल जाए, उसकी संभावना दो बट्टे पाँच है। यदि उसे निशाना लगाने के लिए तीन प्रयत्न दिए जाएं तो उसमें से दो प्रयत्नों में निशाना लगाने में सफलता मिले, उस घटना की संभावना ज्ञात कीजिए तथा वितरण के माध्य की गणना कीजिए। तो हम यहाँ पर क्वेश्चन नंबर छः का सॉल्यूशन कर रहे हैं। निष्फलता, निष्फलता की संभावना, संभावना कितनी है, क्यू है, क्यू से दर्शाते हैं, दो बट्टे पाँच है। तो सफलता, सफलता की संभावना संभावना किससे दर्शाएंगे, P से। तो हम यहाँ पर ज्ञात करते हैं P बराबर क्या होता है, एक माइनस क्यू। ओके, अब यहाँ पर एक माइनस दो बट्टे पाँच करते हैं, पाँच एकन पाँच, पाँच में से दो घटाते हैं तो तीन बट्टे पाँच, P बराबर तीन बट्टे पाँच आता है। या n बराबर कितना दिया है, तीन, और x बार बराबर दिया है दो, बराबर। हम यहाँ पर लिखते हैं द्विपद, द्विपद संभावना, संभावना वितरण का सूत्र क्या है, तो P ऑफ x बराबर N C X P X Q N minus X है बराबर। तो यहाँ पर हम करते हैं, यहाँ पर पी एक्स बराबर कितना लेना है, दो। अब यहाँ सूत्र के अनुसार n की जगह पर हम लोग तीन लेते हैं, c की जगह पर c और x की जगह पर दो लेना है। और फिर p लिखा है, p की जगह पर हमको लेना है तीन बट्टे पाँच और x की जगह पर हमको कितना लेना है, तो x बराबर दो दिया है। गुणा कर देते हैं यहाँ पर, और यहाँ अब लिखते हैं q, q बराबर हमारे पास था दो बट्टे पाँच था, n लिखा है, n तीन है और x दो है बराबर। यहाँ पर हम कीमत ज्ञात करते हैं, तो यहाँ कीमत कितनी आएगी हमारे पास, इधर तीन सी टू की कीमत आती है हमारे पास यहाँ, तो कितनी आएगी, तीन आती है। ओके, अब तीन का वर्ग करते हैं नौ, दो पाँच का वर्ग करते हैं पच्चीस, यहाँ पर दो बट्टे पाँच ही आएगा, इसकी एक घात होगी तो उतनी ही कीमत आती है। गुणा कर देते हैं यहाँ पर, यहाँ कितना आता है, नौ तीन सत्ताईस, सत्ताईस दूनी चौवन आता है। ओके, और पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस होता है। अब हमको ज्ञात क्या करना है, माध्य ज्ञात करना है। क्या ज्ञात करना है, माध्य। तो माध्य हम ज्ञात करते हैं, क्या सूत्र है, एन पी। एन कितना है तीन और पी बराबर है तीन बट्टे पाँच, तीन तरक नौ, नौ बट्टे पाँच इसका आंसर आता है। इस प्रकार से ये वीडियो पूरा होता है। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर कमेंट करें, चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।